सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से फ्रुस्कार दोस्तो मेरा नाम रोधास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल इमिजनेट प्रोपे दोस्तो आज हम पेपर फर्स्ट आई सीट में बात करने वाले हैं वैब 1.0, 2.0, 3.0 इसके साथ साथ इंपोर्टन ओपरेटिंग सिस्टम के बारे हम बात करेंगे और इसके अलावा हम हिश्ट्री ओव वैब राउजर के बारे हम बात करेंगे दोस्तो इन में से पहले कोशन आ चुके और आगे भी इन में से कोशन आने की संभावना है और अभी हमारा जो 2020 में एक्जाम हुआ है उसमें भी इन टोपिक्स से कोशन आए हैं ये सबी चीजे में आपको करवाऊंगा दोस्तो और आज हम ठियोरी के साथ साथ लास्ट में आपको कोशन भी दिखाऊंगा की इन में से किस तरह से कोशन आए हुए हैं तो दोस्तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखें टाइप ओफ कोशन से जो भी कोशन आचके वो अलग है यानि कि सब टॉप्टिक वाइस कोशन भी आपको मिलने वाले हैं नमबर पांच के दोस्तो हम आपको ओर टैन यूनिट की एड़ फ्री वीडियो से देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको पेड़ कोशन में बहुत उसके बाद में 2020 में जो कोशन आए है वो भी हम देखेंगे देखेंगे दिसंबर 2019 के के अंदर कोशन आया था निमले कितमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है कौन सा सर्च इंजन नहीं है वो हमें बताना था तो बिलकुल असान कोशन था दोस्तों यह गूगल क्रोम याओ भींग तो इसका अंसर है दोस्तों हमारा सर्च इंजन नहीं है क्रॉम क्या है हमारा वैब ड्रौजर है दोस्तों तो आप बिलकुल असानी से सकते थे और यह लेटेस्ट है दिसंबर 2019 का बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है उसके बाद में दोस्तों 2013 के अन्दर कोशन आ गए थे यानि कि इंटरनेट की सुरुवात सबसे पहले किस काम के लिए की गई थी तो इसका अंसर है दोस्तों मिल्टरी उदेश्य के लिए इसका यूज किया गया था उसके बाद में आप देख सकते जून 2014 के इंदर कोशन आया है पर्थम वेब राउजर कौन सा है तो इसक अंसर है और कई दोस्त इसका अंसर इंटरनेट एक्स्प्लोरर देते हैं लेकिन वो गलत अंसर है दोस्तों आप ध्यान रखना इसका जो आंसर है ट्रिपल डवलू है आप गलती मत कर देना इसके अंतर अब दोस्तों वेब ब्राउजर से रिलेटिड थोड़ी हिस्टरी द डिरेक्टर टीम वर्नली के दवरा 1990 के अंदर पहला ब्राउजर बनाया गया था और यह देखिए दोस्तों यहां पे आप ध्यान से पढ़ लीजिए वाजदा फर्स्ट ब्राउजर एवर क्रेटिड वाइड डवलू 3C ट्रिपल डवलू वर्ल्ड वाइड वैव यह जो थ पहला और दिस वाज दा ओनली ब्राउजर एंड दा ओनली वे टू एक्सेस दा वैब उस टाइम के लिए ही एक ऐसा ब्राउजर था ऐसा जरीया था जिसके जरीये हम इंटरनेट को एक्सेस कर सकते थे उसके बाद में दोस्तों 1992 के अंदर लिनेक्स आया था वाज सब्सक्राइब कि अंदर इसे में इंपूप्रुमेंट किया गया और चिजर्ली के इंदर इंटरनेट एक्स्प्लो dicen जो कि Microsoft ने ने शुरुवात की थी research प्रॉजक्त के तोर पर इन्हों ने भी ब्राउसर ले किया है ये भी इपर ब्राउसर ले किया Moment प्रॉजर किए उसके बाद में धुर्ब लेके आया और इसके बाद में 2004 4 में बात करें तो Mozilla ने अपना खुद का वेब ब्राऊजर लौंच किया Firefox लौंच किया उसके बाद में 2007 की बात करें तो Mobile Safari was introduced as Mobile Web Browser Apple ने अपना खुद का Mobile version लौंच किया Mobile Safari के नाम से उसके बाद में हम बात करें दो 2008 के अंदर Google Chrome Google Chrome देखिये आज इसको बहुत ज्यादा यूज करते हैं इन्होंने कितना लेट जाके यह अपना ब्राउजर लेके आए गूगल क्रों लेके आए 2008 के अंदर और 2011 के अंदर ओपेरा मीनी आया था दोस्तों और ओपेरा मूने मीनी जो था दो बहुत ही फास्ट ग्रोविंग ब्राउजर बन गया था उ उसके बाद में 2015 के अंदर Microsoft Edge आया था और यह यह किसके competition में था दोस्तों यह Google के competition के अंदर आया था और इसमें हम कुछ और देख लिए दोस्तों जो हमारे टॉप पॉपुलर वेब ब्राउजर है उनकी लिश्ट देख लिए थे हैं क्यूंकि एक्जाव में जो question है उसके अंदर ऐसे आते हैं कि चार option में से हमें बताना कि कौन सा वेब ब्राउजर है या है फिर नहीं है आप यहाँ पर देख सकते हैं Maxton Web Browser, Puffin Web Browser, CM Browser, Opera Browser, Dolphin Browser, UC Browser इसको तो भारता में बंद कर दिया गया है Opera Mini, Firefox Browser, Chrome Browser, Mozilla, Safari, Internet Explorer, Microsoft Edge, Netscape ये कुछ मुख्य रूप से हमारे web browser है दोस्तों जिनको हम normally use करते हैं आप इनको आप देख लेना एक बार क्या पता है इनमें से कोई question आगए और आगे हम बात करते हैं दोस्तों web 1.0, 2.0 और 3.0 अब देखिए इसमें पहले इसका एक question देख लेते हैं जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी ये theory देखिए निमें लिखत में से web 2.0 अनुप्रयोग की कौन सी विसेशता है ये question आया था दोस्तों हमारा 2017 के अंदर question आया था और इसमें ये पूछावा की web 2.0 का की क्या विसेशता है तो इसका answer 2 है दोस्तों 2 में क्या वेब 2.0 का अनुप्रयोग लोगों को आपस में मिलकर online सुचनाओं का अदान परदान करने की समता का समता पर किंद्रित है देखिए मैं अब ये जो web 2.0 है ना इसके ज़रे किया कि online लोग आपस में information का अदान परदान कर शकते हैं ये मतलब है और अब हम इन तीनों के बारे में जानने की कोशिश करते है web 1.0, 2.0, 3.0 देखिए सबसे पहले हम बात करते है web 1.0 it is the readable para of worldwide web with the flat data web 1.0 के इंदर क्या होता था दोस्तों जो भी information थे उसको केवल हम देख सकते थे केवल read कर सकते थे interact नहीं कर सकते थे ठीक है अगर हमने कोई message पढ़ा है तो वो केवल पढ़ सकते थे उसका जवाब हम उसमें नहीं देख सकते थे तो ये था web 1.0 केवल और केवल information पढ़ने के काम आता था उसमें हम feedback नहीं देख सकते थे post का review नहीं कर सकते थे comment नहीं कर सकते थे और feedback नहीं दे सकते थे उसके बाद दोस्तों हमारे पास आया वैब 2.0 आया इसके इंदर क्या हुआ था दोस्तों राइटेवल हुआ इसके अंदर हम राइट कर सकते थे अगर हमारे पास कुछ चीज आई है तो उसका जवाब दे सकते हैं जैसे कि मान के चलिए यूटूब है पर हमारे पास मैसेज आता है तो हम उसका रिपलाई दे सकते हैं कोई फोटो आई है किसी की वीडियो आई है तो उस पर हम अपने कोमेंट जायर कर सकते हैं कोमेंट कर सकते हैं और बहुत कुछ कर सकते दोस्तों वैब 2.0 के अंदर और अब बात आते दोस्तों वैब 3.0 इस इसके अंदर छिसका मैं मतलब बताता हूँ इसका क्या मतलब है जैसे मान के चल्य हम किसी website पे गए वहां पे आपने देखा होगा chat box बनावा होता है एक और पे चैट बोक्स बनावा होता है जब भी हम उसमें high लिखते हैं तो वहां से हमें एक रिप्लाय आता है how और इसके अंदर वह यह दोस्तों human और intelligence यानि कि artificial intelligence दोनों एक दूसरे से बातचित कर सकते हैं और यह दोस्तों इसके अंदर यह यानि कि जो web 3.0 है यह moderate होके आया है web 2.0 का version ठीक है और वह यह जैसे मान के चले हम फॉन मिलाते हैं customer care में फॉन मिलाते तो वो कहते हैं हिंदी में सुनने के लिए एक दवाईए English में सुनने के लिए दो दवाईए ठीक है इस तरह से आता तो वो भी कहें दोस्तों machine to machine learning है machine to human learning है तो इस तरह से web 3.0 के अंदर काम पुटता है और इस से related आगे हम बात करते हैं दोस्तों हमारे programming से related बात करते हैं इसमें से कैसे question करते हैं और बिलकुल असान question आते दोस्तों 2020 में जो question आए ना आप देखना कितने असान question आये है यह जून 2012 के अंदर question आया था नहीं है programming language कौन प्रोग्रामिंग लेंग्वेज नहीं है यह हमारा क्या है यह हमारा software रहे दोस्तों और अब हम बात करते हैं दोस्तों programming भासा क्या होती है program computer को दिये जाने वाले देशा निर्देशों का सैट होता है जिसके जरीए दोस्तों हमारा computer चलता है देखे computer को अगर हम कुछ भी कह कहेंगे बोल के कहेंगे तो वो नहीं चलेगा उसके अंदर हमें कुछ टाइप करना पड़ेगा और जैसे मान के चलिए हम Google में जाके टाइप करते हैं वर्टीज दा कैपिटल ऑफ इंडिया ठीक है यह टाइप करते हमने तो English में टाइप किया है लेकिन वह जो समझता है व को केवल कंप्यूटर ही समझ सकता है मनुस्य के लिए इसे समझ पाना और इसे देख पाना ऐसंभव है दोस्तों क्यूंकि जैसे हमने बात की थी पहले binary डिजिट की बात की थी डेसिमल नंबर की बात की थी वन जीरो के अंदर ऑक्टल के अंदर बात की थी तो वह हमारे संकेतों के स्थान पर नॉमिनिक कोड का प्रयोग किया जाता है और इसी मसेनी भासा में बदलने के लिए एसेंबलर का उपयोग होता है किन्तु यह अलग-अलग प्रोसेसर के लिए अलग-अलग होती है इसमें से पहले कोश्चन आया हुआ है दोस्तों कि assemble भासा को machine भासा में convert करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है assembler का उपयोग किया जाता है ध्यान रखना आगे हम बात करते दोस्तो high level programming language की बात करते है यह मनुस्य दवारा समझने में बहुत असान होती है इसमें साधान अंग्रेजी के सब्दों का उपयोग किया जाता है बाद में compiler का उपयोग कर मचीनी भासा में इसको बदला जाता है जो high level language होती है दोस्तों इसको हम बिल्कुल असानी से पढ़ सकते हैं असानी से इसको समझ सकते हैं इंग्लिस वर्ड्स के अंदर लिखी हुई होती है लेकिन जब हमें इसे मचीनी भासा में कनवर्ट करना होता है तो इसके लिए हम किसका उपयोग करते हैं यह चीज़ आप ध्यान में रख लेना दोस्तों को मचीनी भासा में कनवर्ट करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है चीज आप ध्यान में रख लाए आगे मबात करते हैं दोस्तों प्रग्रामिंग लेंग्वेज के हम भात करते हैं जावा स्क्रिप्ट है दोस्तों उंपरें पर फिर दोस्तों Hamburg इसमें से कोस्ट आया है, फिर जावा है, C++ olvid, Type script, Go Programming Language है, SQL है, SQL ये हमारी लेटश्ट भाष कह Visit कों के इसमें से बहुत कोस्टण है Om我要 कहूशन के जो हमाएन कहूशन है। लेकिन जो हमारे popular जो language है वो यह है आप देख लिए ना बिल्कुल असानी से समझ में आ जाएगी जैसे PHP हो गया, Perl हो गया, Rust हो गया, CS हो गया, Flixer हो गया, PHP हो गया, HTML हो गया और इसमें एक हाँ आगे हम बात करते हैं दोस्तों टोप 10 बेस्ट मेसेंजर एप और चैट एप की बात करते हैं इन में से की question आया हुआ है दोस्तों देखिए दिसमर 2015 में question आया था निमें लिखत में से कौन सा एक instant messaging application है कौन सा instant यानि कि जल्दी से उसमें हम चैट कर सकते हैं यह दोस्तों इसका answer है for ABC ABC इन्होंने answer दिया है ABC यह तीनों की तीनों है दोस्तों WhatsApp, Google Talk, Viber यह तीनों की तीनों में हम जल्दी चैट और messaging कर सकते हैं और आगे हम बात करते हैं दोस्तों इसके अंदर कुछ यह दिये है चैट, messaging, application दिवे जैसे band हो गया, discord हो गया, facebook हो गया, facebook messenger, kick हो गया, slack हो गया, skype हो गया, snapchat हो गया, telegram, Viber, WhatsApp और भी आप use करते होंगे आप याद रख लेना दोस्तों हो सकता है, उन में से भी कोई question आजाए, आगे हम बात करते हैं दोस्तों operating system की बात करते हैं, operating system में से भी question आया हुए, नेमल लिखत में से कौन सा एक operating system नहीं है, यह सप्तेंबर 2013 में question आया था, कौन सा operating system नहीं है, इस cancer दी है दोस्तों, firefox इ आप देख सकते हैं, Mac OS है, यह 2001 के अंदरा है था और Apple दवरा बनाया गया था यहाँ पर, और iOS यह भी Apple दवरा बनाया गया था, 2007 के अंदरा है था, उसके बाद में Lisa OS है, यह भी Apple दवरा है, और Chrome OS है, यह दोस्तों यहाँ पर space कम है, इसलिए थोड़े अलग अलग कर के लिक के अंदर यूज होता है, स्मार्टफोन, टैबलेट्स और जो हमारे समार्ट टीवें, उनके अंदर यूज होता है, MS DOS, यह Microsoft दवरा बनाया गया था, फिर Windows है, Windows को हम यूज करते हैं, और उसके बाद में आप देख सकते हैं, ब्लैक वेरी, ब्लैक वेरी के दवरा बनाया हो गया था, 1999 के अंदर आया था, उसके बाद में Symbian हैं दोस्तों, यह Symbian Nokia फोन के अंदर बहुत ज्यादा यूज होता था, पहले के फोनों में, Nokia, Samsung, Motorola, Sony, erection, इनके अंदर बहुत ज्यादा यूज हुआ है, यह आप सभी देख लेना दोस्तों, यह जितने भी हमारे operating system है, आप इनको देख लेना, इनमें से question आये हुए है, और ज्यादा deeply इनमें से नहीं पूछा जाता कि कौन सा operating system कब आया था, कौन सी company लेके आया थी, यह कहां पर यूज होता, ऐसा नहीं पूछा जाता, बस वो option देंगे, इनमें लिखत में से कौन सा operating system है या नहीं है, ऐसे प पाइथन एक है, पाइथन क्या है, यह हमें बताना है, अभी हम करके आये न, यह देखिए, मैं आपको दिखा देटाओ, यह देखिए, यह था हमारा पाइथन, पाइथन क्या है दोस्तों, यह हमारी programming language है, और इन्होंने यह पूछा है कि Python क्या है, programming language, operating system, search engine, और यह पता आद में और मैं question दिखा देता हूं, जिससे देख के आपको असानी से blue हो जाएगा, कि हम कर सकते हैं, यह देखिए, कितना असान, कितना असान question दिया हो है दोस्तों, इन्होंने, Facebook, Facebook हम सभी को पता है कि यह chatting app है, और यह social media की एक app है, यह हमारा web browser नहीं है, तो कितना असान question यहाँ पर दिया हो है दोस्तों, देख सकते हैं, और दोस्तों हमने अब ही जैसे 2012 से लेके, और 2020 तक, जितने भी question ICT के आए हैं, वो अलग कर रखे, teaching के अलग है, company question के अलग है, research के अलग है, अगर आप इस question paper को देख लेते हैं, 2012 से लेके, 2020 तक देख लेते हैं, तो नचानों question आए हैं दोस्तों, और अगर आप यह देखें दोस्तों, यह आया था, नीचे दो कथन दिये गए, यह question paper दिखा देता हूं, कौन सा है पहले, यह देखें, 9-10-2020 को आया था यह, और यह question है, इसके अंदर क्या दिया हुआ है, कि दो कथन है, search engine को web browser के रूप में जाना जाता है, अब यह देखें, पहले यह देखें, search engine को web browser के रूप में जाना जाता है, नहीं दोस्तों, search engine हमारे अलग चीज़ होती है, search engine क्या है, जैसे google है, google हमारा search engine है, वो web browser नहीं है, search engine एक अलग चीज़ है, web browser एक अलग चीज़ है, web browser के अंदर काफी search engine हो सकती है है लेकिन एक सर्च इंजन के अंदर वैब ब्राउजर नहीं हो सकता तो यह दोनों की दोनों चीज़े अलग चीज़े दोस्तों दोनों अलग अलग है तो जो कथन एक है वो हमारा गल्थ हो जाएगा नमबर दो पर बात करते दोस्तों यह एक वैदा आईपी एडर्स का उधा रही है तो यह जो यह कथन एक और दोनों के दोनों हमारे गलत हो जाएंगे और यह आईपी एडर्स के बारे में हमने वीडियो बना रखे दोस्तों पीछे की आप वीडियो देख लेना बिल्कुल असानी से आपको समझवें आ जाएगा और आगे हम बात करते दोस्तों इंटरनेट सुचना का सबसे बड़ा अधार है आज के टाइम में इंटरनेट पे हम बहुत सारी इंफोर्मेशन ले सकते हैं और यह हमारे जीवन का एक महतोपुर्ण अंग बन गया है तो कथन एक है वो तो राइट हो जाएगा कथन दो की बात करते हैं यह HTML एक अधूरा कोड़ पैकेज है जो प्रयोक्ता दवरां वेब पैज बनाना संभव बनाता है यह HTML एक अधूरा कोड़ पैकेज नहीं है दोस्तों तो इसके अंदर क्या होका जोस्तों इसका जोा आउसर हो-गा कथन-1 यह दो राइट हो जाया और कथन 2 जो है गलत हो operating system क्या करता है दोस्तों जो user है जो human है और computer उन दोनों के बीच में संबंद स्थापित करता है तो बिल्कुल असान question आ रहे दोस्तों अगर आप पहले theory करते हैं और theory करने के बाद में question देखते हैं वही 2012 से लेकि 20 तक कैसे कैसे question आए हैं तो बिल्कुल असानी से आप दोस्तो करके आये थे वैब 1.02.03.0 उसी में से question आ गया है आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से question repeat हो रही है अब देखे वैब 2.02.0 के इंदर हमने क्या बात की थी इसके इंदर क्या है इसके इंदर हम चैटिंग कर सकते हैं reply दे सकते हैं तो इसका अनुसर क्या है ब्लोग और Twitter Twitter पर हम reply दे सकते हैं किसी की फोटो देखे हमने अच्छे लगी उसका tweet अच्छा लगा तो उसको reply कर सकते हैं अब देखे सर्च इंजन है सर्च इंजन क्या अप अपना Google और Yahoo यह हमारे दोनों के दोनों क्या है सर्च इंजन है उसके बाद हम बात करते हैं system software की बात करते है व हैं कोई भी मुश्किल नहीं है अगर आप पहले question सोरी पहले theory करते हैं फिर question करते हैं तो और दोस्तों अगर आप चाहे तो हमारी paid course भी join कर सकते हैं आप हमारी app image net download कर लेना उसके अंदर आपको सभी study notes मिल जाएंगे videos मिल जाएंगे 2012 से लेकि 2020 तक question paper मिल जाएंगे topic wise जैसे के research के question अलग ICT के अलग और communication के अलग सभी unit के आपको अलग-अलग question मिल जाएंगे जिससे आप अपनी तहरी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं और और देखते दोस्तों अगर इसमें कोई question है तो मैं आपको दिखा देता हूं और question नहीं है दोस्तों और यह देखे दोस्तों एक चीज मैं बता रहा हूं आपको यहां पर यह जो फाइल है न अठारा पेज है यह केवल और केवल 2020 के question है इसके अलावा हमने 2012 से लेके 2019 तक भी फाइल बनाई हुई है तो वो हम question आगे की वीडियो में आपको करवाएंगे तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो उसी वीडियो को like कीजिए comment कीजिए share कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारी एप डाउनलोड नहीं किये तो आप हमारी एप डाउनलोड कर लीजिए निमीज नेट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रॉक्षिन मोक्स में मिल जाएगा Thank you दोस्तो 10 यूनिट की एड़ फ्री वीडियो से देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको पेड़ गोर्ष में बहुत कुछ मिलने वाला है झाल बज़ मिलने वीजिए कुछ मिलने चालावत पालावा भीजिए ने वालावा पलावा भीजिए ने वालावाण। झाल झाल